Dhangri में जो नरसंहार हुआ, जिसके बाद पूरे Rajouri में जो है इसको लेकर इस वाक्य की कड़े लफ्ज़ों में मजम्मत की गई। अब इस Dhangri में हर समाज का आदमी आ रहा है और राजनेताओं की अगर बात की जाए तो वो भी यहाँ पर जोक दर जोक जो है पहुँच रहे हैं, परिवार से मिल रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त ये जो नौजवान आप देख रहे हैं, कोई नौशहरा से है, कोई सुंदरबनी से है, कोई कालाकोट से है और कोई अलग-अलग जगहों से है। मतलब ये तमाम तर ये जो नौजवान हैं ये अलग-अलग जगहों से हैं। ये भी इस वक्त Dhangri में मौजूद हैं और परिवार से जितने भी परिवार हैं, जो पीड़ित परिवार हैं, अ, जो आतंकवादियों ने जिन जिन परिवारों पे हमला किया है, उन तमाम तर परिवारों से ये मिले हैं और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जिनका साफ कहना है कि इस मामले की एनआईए की तरफ से जांच की जानी चाहिए। अब ये बात कर रहे थे तो हमने सोचा इनसे बात करते हैं, खुसूसी तौर पर, अ, मैंने चाहा इनसे बात करेंगे। जी बताइए, आप अपना नाम बताइए, कहाँ के रहने वाले हैं और आप चाहते क्या है इस केस को लेकर?
मेरा नाम सचिन मन्हास है।
जी।
आज लगभग 11 दिन हो गए इस वाकये को पेश आए हुए और एक 11 दिन पहले एक बहुत ही दुखद, एक दर्दनाक वाकये एक Dhangri, अ, रजो जिला Rajouri के Dhangri गांव में एक सामने आया, अ, जिसकी जितनी निंदा या जिस कि कितना दुख है उसको मैं बयान नहीं कर सकता शब्दों में।
जी।
लेकिन अफसोस इस बात का है कि 11 दिन हो गए, लेकिन आज टिल डेट तक इसका कोई भी हमें रिप्लाई नहीं मिला कि, अ, जो एडमिनिस्ट्रेशन है किस तरह का कार्य कर रही है। यहाँ पे सीआरपीएफ इतनी, यहाँ पे, अ, फोर्सेस यहाँ आना हुआ। हाँ, ये लोग जाके, अ, अ, रोड्स पे जाके ये तो नाके वहाँ नाकाबंदी तो कर रहे हैं, लेकिन वो लोग नाकाबंदी, वो लोग गाड़ियों से थोड़ी ना जाएंगे। उनको अगर छुपना होगा तो जंगलों में छुपेंगे। अभी तक एक नाकामयाबी एक अ, जिला प्रशासन की हमें बहुत बड़ी देखने को मिली है। और आपको मैं अब मीडिया के माध्यम से ये भी बता दूं कि जो अभी यहाँ पे हिंदू समाज है वो एक सहमा हुआ है, पूरा के पूरे, अ, हिंदू समाज में दहशत का एक माहौल यहाँ जिला Rajouri के अंदर बना हुआ है। और एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए जिस तरह से अभी वीडीसी गन्स हो गई या लाइसेंस रिन्यू करवाने के, ये, ये अथॉरिटी जो है ये होम मिनिस्टर माननीय अमित शाह जी से भी निवेदन करेंगे आपके मीडिया के माध्यम से कि वो इस साइट को ओपन किया जाए ताकि हिंदू समाज, अ, अपनी वेपन्स, अपने हथियार रखे, र-, रखे। और जिस तरह से हम बात करें, जो प्रिंस हमें अपना बाइक खोया है, काश उसके पास एक हथियार होता और हथियार होता और अपने साथ साथ वो दीपक की भी जान, अपने बड़े भाई की भी जान बचा पाता और खुद की जान तो बचाता ही, लेकिन अपने साथ साथ अपने दीपक का, अपने बड़े भाई की जान भी बचाता वो।
इन जी, Dhangri में जो नरसंहार हुआ, इसको लेकर कार्रवाई को लेकर अगर बात की जाए तो क्या चाहते हैं आप, डिमांड क्या है?
हमें एनआईए टीम हमें उनके एक उनके हवाले किया जाए इस केस को, क्योंकि यहाँ पे ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की बहुत बड़ी नालायकी देखने को मिली कि जिस दिन ये हादसा हुआ रात के वक्त और सुबह यहाँ पर एक ब्लास्ट होता है जिसमें दो मासूम बच्चों की भी जानें चली जाती हैं। हमें कोई ट्रस्ट नहीं है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन पे। आप एनआईए की जांच कीजिए, एनआईए को पूरा का पूरा आप केस जो है एनआईए के हवाले कीजिए।
काका जी हमारे साथ हैं, काका सिंह जी, जिनसे भी बात करेंगे, सोशल एक्टिविस्ट हैं और यकम जनवरी से यहाँ पर मौजूद हैं और इनसे जानते हैं कि इनका क्या कहना है। बताइए।
सर, जो 11 दिन पहले एक यहाँ दुखनाक एक घटना होती है, उसमें हमारे प्रिंस और दीपक दो भाई थे, उन पे अटैक किया जाता है। अटैक करने के बाद वो लोग यहाँ से निकलते हैं, नीचे भी एक दो घर में अटैक करते हैं और नीचे भी उसके साथ ही एक फौजी साहब हैं, उन पे भी अटैक करते हैं। मुझे ये बताओ जी, ये 5 किलोमीटर के दायरे से अंदर वो कहाँ भाग सकते हैं? डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए था इस, इस, इसमें एरिया को थोड़ा सा लॉक कर दे, इस एरिया में सर्च ऑपरेशन लगाती। 5 किलोमीटर के अंदर उन्होंने कहीं नहीं जा सकते थे। जंगल है, जंगल में अगर इतनी आर्मी इनके अभी मंगा सकते हैं, पुलिस इतनी अभी मंगा सकते हैं, इससे पहले क्यों नहीं मंगवाई इन्होंने? उसी दिन रात को आर्मी इनको लगानी चाहिए थी, जो घर है उनको देखने चाहिए थे। 5 किलोमीटर से बंदा बाहर भागा है, कोई उड़ के नहीं गया, कोई ऐसा जहाज नहीं आया उसको उठाने के लिए। 5 बंदे 5 किलोमीटर दायरे के अंदर से बाहर भागा। और मुझे कम से कम ये बताओ कि आप लोग आज नाके कर रहे हो, नाके किसी रोड पे लगा रहे हो, किसी को, वो बंदा कोई रोडों से थोड़ी जाएगा, उसने कोई वो गाड़ी थोड़ी पर्सनल रखनी है, किराया देके वो गाड़ी पे बैठेगा तो चले जाएगा। वो कोई जंगलों में जाएगा, जंगलों पे लगाए। सीआरपीएफ कितनी मंगाई है इन्होंने, कितनी गाड़ी सीआरपीएफ की मंगाई है, कितनी गाड़ियाँ आरसीएफ की मंगाई हैं, और जो पुलिस है उसकी भी कितनी गाड़ियाँ आ चुकी हैं। अब ये हमें सीधा सीधा ये सियासत कर रहे हैं, अपनी अपनी गाड़ियाँ लगा के पुलिस और आर्मी वाले सारे बता रहे हैं पुलिस के नहीं लगी हुई है, आर्मी लगी हुई है, सीआरपीएफ लगी है, कहाँ लगी है? रोडों में नाके लगा रहे हो गाड़ी पकड़ने के लिए। आप जाओ जंगल में, जाओ जंगल में देखो।
कार्रवाई को लेकर अगर बात
कार्रवाई को लेकर <laughs> बात करें, कोई अभी कार्रवाई नहीं हुई, 11 दिन हो गए हैं, कोई डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कोई बंदे नहीं पकड़े गए, बंदे उठाए इन्होंने कोई, तो उसमें कोई क्लियर किसी का नहीं है। और इसमें ये मुझे बताओ कि ये इन्होंने दिया जी 10 लाख और जॉब, एक माँ के दो बच्चे थे जनाब, उसकी कौन से 10 लाख रुपए और जॉब को 10 लाख रुपया, आजकल एक टांग टूट जाए 10 लाख रुपया लग जाता है। तो कम से कम जो कंपनसेशन है उसको 1 करोड़ रुपया देनी चाहिए इनको। और ये जो जॉब की है तो जॉब बेचारी माँ ने क्या करना, उसको इंसाफ मिलना चाहिए, कातिलों को पकड़ना चाहिए, उनको गोली के बदले गोली मिलनी चाहिए और गोली के बदले गोली मिलनी चाहिए, और एनआईए एजेंसी की जांच करनी चाहिए, एनआईए एजेंसी की जांच करें उनकी। और एक बात इन्होंने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन शायद पता नहीं बताई कि नहीं बताई, 5 बंदे क्रिटिकल इंजर्ड भी हैं इस फैमिली के, वो भी जम्मू हैं। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि उन बंदों को भी आप के, बिल्कुल केयर से देखा जाए। जैसे प्रिंस के मामले में जीएमसी Rajouri में बताया नहीं जी थोड़े से हैं, तो बस वो उनको जम्मू रेफर कर दिया। पहले जम्मू में इसको 5 मिनट तक एम्बुलेंस में रेफर किया, फिर उसके बाद इसको प्रिंस ने बोला कि मेरी हालत नहीं है, फिर इसको एयरप्लेन में भेजा गया। उसके बाद ये जो प्रिंस जाता है जम्मू और उसके बाद इसकी रिपोर्ट आती है, उसमें इसकी गोली गोली बीच में थी। ये एक जीएमसी की, एक डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की। और मेरी रिक्वेस्ट ये है कि एनआईए को जांच दी जाए। उसके बाद जैसे इसकी मदर कह रही है मैं अकेले भी लड़ने के लिए तैयार हूँ, ये हमारे सारे समाज इनके साथ खड़े हैं, ये मत सोचें किसी भी तरीके से हम अकेले हैं, हम सारे साथ खड़े हैं। और मैंने ये भी बताया कि हम यहाँ पे एक शहीदी का एक बनाएंगे प्रिंस और दीपक का और इन लोगों का। और जिस दिन को समाप्त।
शहीदी
जिस दिन को मरे हैं, मैं हर संडे को शाम को साढ़े छः बज के पचास मिनट पर दीवा जलाने आऊँगा और एक शहीदी दिवस मनाएंगे। और इस चीज़ का हमें बड़ा दुख है और ये किलिंग जो है इसको रोका जाए, कम से कम इनको डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को जल्दी से जल्दी पकड़ा जाए, बंदे इनको पकड़ने चाहिए, ताकि ये अगर ये चीज़ें ढिली रहीं जनाब, ये 200 बंदा और मारेंगे।
ये थे हमारे साथ काका सिंह जी, जिनसे बात करने की कोशिश की है। और तमाम तर यहाँ का जो सोशल एक्टिविस्ट तबका है, नौजवान तबका है, वो यही चाहता है कि ये तमाम तर ये जो परिवार है, इन परिवारों के साथ इंसाफ होना चाहिए, एनआईए की निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। और इन नौजवानों ने एक और खुलासा किया है कि Dhangri में दीपक और प्रिंस की जो है श्रद्-, जो श्रद्धांजलि समारोह है वो बनाया जाएगा, एक स्मारक बनाया जाएगा जिस पर दिया जलाया जाएगा हर एतवार को। अ, नौजवानों में काफ़ी रोष है, जिनकी मांग जो है बिल्कुल निष्पक्ष है, जिनका साफ कहना है कि ये पूरा Dhangri का जो नरसंहार हुआ है, इस मामले की कड़ी से कड़ी कार्रवाई अमल में लाई जाए ताकि पीड़ित परिवारों को इंसाफ मिल सके।